Hello everyone, welcome to the channel Ravi Aditi classes. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Weekly Current Affairs को, यानी कि 25 से लेके 31 मार्च 2024 के बीच का आपका जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट है रिलेटेड टू Current Affairs उसको हम कवर करने वाले हैं। ये पूरी वीडियो आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, तो उसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और at the end of the video मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछूँगी जिनका आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो बिना देरी करे शुरू कर लेते हैं वीडियो को। और आज की हमारी वीडियो का पहला क्वेश्चन है, where the world first Om shape temple has been inaugurated in March 2024। यानी कि दुनिया का पहला ओम के आकार का जो ये मंदिर है उसका उद्घाटन ये कहाँ किया गया है? तो ये हुआ है आपका पाली राजस्थान में। That is option number D आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए आपको ध्यान रखना है कि दुनिया का पहला ये मंदिर है ओम आकार का जिसका उद्घाटन ये हुआ है राजस्थान के पाली में। इमेज में आप देख सकते हो, ये देखिए ओम के आकार का यहाँ पर ये बना हुआ है। अगर हम मोर स्पेसिफिक बात करें कि ये, आ, मतलब राजस्थान में कहाँ पर हुआ है, तो राजस्थान का एक विलेज है जो कि है जाडन, ये यहाँ पर है, डिस्ट्रिक्ट है पाली। तो ये ध्यान रखना है पाली डिस्ट्रिक्ट के, अ, जो आपका जाडन विलेज है यहाँ पर इसको इनॉग्रेशन किया गया है। और ये कितने एकड़ में बना हुआ है, तो ये 250 एकड़ में यहाँ पर ये बना हुआ है। Next question is, who has been appointed as co-chairman of International Hockey Federation Athlete Panel in March 2024? यानी कि मार्च 2024 में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एथलीट पैनल का सह अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए ध्यान रखिएगा कि अगर हम बात करें को chairman of International Hockey Federation, तो ये भारत की तरफ से नियुक्त हुए हैं जिनका नाम है P R Sreejesh. That is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए 3 टाइम ओलंपियन है और इंडियन मैन हॉकी टीम के गोलकीपर भी हैं पी आर श्रीजेश। ये अपॉइंट हुए हैं भारत की तरफ से। और इसकी, इसी के साथ में चिली की कैमिला कैरम है जिनको अपॉइंट किया गया है as co chair of the F I H athlete committee panel. तो इतना आपको ध्यान रखना है, पी आर श्रीजेश का नाम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको आपको ज़रूर याद रखना है। Next question is, who has been appointed as the next president of Senegal in March 2024? यानी कि मार्च 2024 में सेनेगल का अगला राष्ट्रपति ये किसे नियुक्त किया गया? तो देखिए अगर हम बात करें सेनेगल के नेक्स्ट प्रेसिडेंट, तो ये बने हैं बेसिरो डियोमय। तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना, that is option number B. If we talk about Senegal, its capital is Dakar. और अगर हम बात करें करेंसी की तो यह West African C F A franc, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Next question is, Simon Harris become the youngest prime minister of which country? यानी कि साइमन हैरिस किस देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं? तो साइमन हैरिस की बात करें, ये बने हैं आयरलैंड के, that is option number D आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
तो देखिए साइमन हैरिस, इनकी एज है 37, beat the previous record holder former prime minister Leo Varadkar who was 38 when the when he took over as prime minister in 2017। यानी कि बेसिकली, अ, जब लियो वराडकर 38 साल के थे, जब 2017 में वो प्रधानमंत्री बने, उन्हीं के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है किसने? साइमन हैरिस ने, जो कि अभी यहाँ के, अ, प्राइम मिनिस्टर बने हैं एट द एज ऑफ 37। अगर हम बात करें फिनलैंड की इसकी कैपिटल, तो ये है डबलिन। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है माइकल डी हिगिंस और यहाँ की जो करेंसी है वो है euro. Next question is, uh, who has become the first Indian player to score 12,000 run in T twenty matches, यानी कि टी ट्वेंटी मैच में 12,000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बने हैं Virat Kohli, that is option number A आपको ध्यान रखना है। तो देखिए Kohli achieve the feat during the opening match of IPL 2024 between CSK and RCB. तो देखिए अभी आपको सभी को पता है कि आईपीएल 2024 यहाँ पर चल रहा है, तो जो पहला मैच था वो हुआ था सीएसके और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच में। तो उसी के ओपनिंग मैच में ही क्या हुआ था, कोहली ने इस रिकॉर्ड को बनाया था जिसमें उन्होंने किसी भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 12,000 रन बनाए हैं और इसी के साथ में इंडिया के पहले बैट्समैन बने हैं who secured 12,000 run in T twenty matches. इसके बाद जो नंबर आता है वो आता है रोहित शर्मा का, जिन्होंने 11,156 रन बनाए हुए हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, in which country Amul has started its first international business, यानी कि अमूल ने किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय कारोबार शुरू किया है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय कारोबार की अगर हम बात करें, अमूल ने ये शुरू किया है कहाँ पर? अमेरिका में। That is option number A आपको ध्यान रखना है। तो देखिए Amul the iconic Indian dairy brand will launch its first international operation by manufacturing its product in the USA. The Amul brand is owned by Gujarat Cooperative Milk Marketing Federation. तो ये आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री है वो भी अपना देश है भारत, दैट इज़ इंडिया। फिर who has translated the first Magahi novel that is Phool Bahadur into English, यानी कि जो पहला, अ, मगही नॉवल है जिसका नाम है फूल बहादुर, उसको इंग्लिश में किसने ट्रांसलेट किया है? तो उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है अभय एस ने, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, अभय के है ये, हाँ अभय के इसका सही आंसर है, जो कि, अ, इस फूल बहादुर उपन्यास को इंग्लिश में उन्होंने ट्रांसलेट किया है। अगर हम बात करें ओरिजिनली इसको किसने लिखा है, तो ओरिजिनली यानी कि फूल बहादुर को ओरिजिनली लिखा है जयनाथ पति ने, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। तो देखिए it has been launch at the Dibrugarh University International Literacy Festival on, uh, twenty nineteen to twenty first of March 2024। और ये जो नोवेल है फूल बहादुर, ये ओरिजिनली रिटन बाय जयनाथ पति, तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
ठीक है, इसके अलावा जो ये नॉवल है ये किसके ऊपर बेस है, तो जो ये बिहार शरीफ है, Nalanda district of Bihar city के बारे में पूरा ये नॉवल है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर in March 2024 the International Astronomical Union has named an asteroids after an Indian scientist. What is the name of that scientist? तो उन साइंटिस्ट का नाम है जयंत मूर्ति, जिनके नाम पर अभी इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने एक एस्ट्रॉइड का नाम रखा है। तो ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए, the International Astronomical Union has honoured Indian scientist professor Jayant Murthy, जो कि बेंगलुरु से हैं, by naming an asteroids after him. और उस एस्ट्रॉइड का नाम क्या है, तो उसका नाम है, अ, 215884 एस-, अ, जयंत मूर्ति, ठीक है, मतलब जयंती मूर्ति। और इसके, इसके अलावा अगर हम बात करें इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, तो इसके जो प्रेसिडेंट है वो है डेबरा एल्मग्रीन। हेडक्वार्टर है इसका पेरिस फ्रांस में और इस्टेब्लिशमेंट ईयर है इसका 1990। फिर है who has been appointed as the new chairman of Surat Diamond Bourse, यानी कि सू-, सूरत डायमंड बोर्स के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो ये बने हैं Govind Dholakia, that is option number A. अगर हम बात करें गोविंद ढोलकिया की, तो ये राज्यसभा से एमपी हैं, और मतलब गुजरात से राज्यसभा एमपी हैं, और ये रिप्लेस करेंगे किसको, वल्लभ भाई पटेल को। Next is who has become the first chief minister to be arrested while holding the post of chief minister, यानी कि मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए गिरफ्तार होने वाले पहले मुख्यमंत्री ये बने हैं अरविंद केजरीवाल, जो कि, अ, नई दिल्ली के, अ, जो हैं, अ, मुख्यमंत्री हैं, आम आदमी पार्टी से बिलोंग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी कि ईडी का नाम आपने काफ़ी सुना होगा, उन्होंने ही दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल, जो बिलोंग करते हैं आम आदमी पार्टी से, उनको अरेस्ट कर लिया है under the Prevention of Money Laundering Act of 2002 in the liquor policy scam. The Prevention of Money Laundering Act of 2002 was enacted on 1st of July 2005 and its main objective is to prevent money laundering. यानी कि बेसिकली मनी लॉन्ड्रिंग को प्रिवेंट करने के लिए एक्ट बना था, 2005 में ये इनेक्ट हुआ था। तो इसी के चक्कर में जो है, अ, अरविंद केजरीवाल को यहाँ पर गिरफ्तार कर लिया गया है। फिर है which bank has launch Flash Pay in partnership with NPCI for contactless payment, यानी कि किस बैंक ने संपर्क रहित भुगतान के लिए एनपीसीआई के साथ साझेदारी में फ्लैश पे को लॉन्च किया है। तो फ्लैश पे को लॉन्च किया किसने, फेडरल बैंक ने, that is option number D आप ध्यान रखेंगे। और under this scheme customer can make payment up to 5000 without the using PIN, that is personal identification number. अगर उन्हें 5000 से ज़्यादा की पेमेंट करनी है, in that condition they have to enter the PIN, ठीक है, यानी कि 5000 से ज़्यादा की पेमेंट पे उनको पिन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, अदरवाइज उनको पिन इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम बात करें फेडरल बैंक की, तो इसके जो सीईओ है वो है श्याम श्रीनिवासन और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है आपका केरला में। एस्टैब्लिशमेंट ईयर की अगर हम बात करें तो ये हुआ था 1931 में। फिर है who has won the Australian Grand Prix in March 2024, यानी कि मार्च 2024 में ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती है, तो सही आंसर है Carlos Sainz, that is option number A. अगर हम बात करें कार्लोस सेंज की, तो ये फरारी के ड्राइवर हैं।
फिर है who has been honoured with the Global Inequality Award 2024, यानी कि वैश्विक असमानता पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये दो व्यक्ति सम्मानित हुए हैं जिनका नाम है बीना अग्रवाल, आप इमेज में देख सकते हैं, और एक हुए हैं जेम्स के Boyce, that is option number जो डी है ये आपका यहाँ पर सही होगा, बोथ ए एंड बी। फिर है Bina Agarwal and James Boyce have been awarded the first Global Inequality Research Award, in short में हम इसको गीरा अवार्ड भी कहते हैं, for their significant contribution to understanding global inequalities. इसका जो एम है उसका एम है to recognise researchers from all disciplines who have made outstanding contribution to the understanding of global inequalities. और ये जो अवार्ड है ये पहली बार दिया गया और ये कहा गया कि ये हर दो साल में यहाँ पर दिया जाएगा। फिर Chandrayaan third landing site has been recognised by the International Astronomical Union, what was its name? यानी कि चंद्रयान थर्ड जो लैंडिंग साइट है इसको अभी आई ए यू ने रिकॉग्नाइज किया, इसका नाम क्या रखा गया था? तो इसका नाम था Shiv Shakti point, that is option number B. तो देखिए प्राइम मिनिस्टर जी ने अनाउंस किया था ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त 2023 को कि जो चंद्रयान थर्ड की लैंडिंग साइट है उसको नाम दिया जाएगा शिव शक्ति। इसके अलावा चंद्रयान टू को भी नाम दिया गया जो क्रैश पॉइंट था उसको। और इसके अलावा जो जिस दिन ये लॉन्च हुआ था और उसके बाद जब ये सेट हुआ था चंद्रमा की सतह पर, मतलब ये लैंड किया था, उस डे को भी एक दिवस मनाने के रूप में प्रधानमंत्री जी ने घोषणा की थी। तो ये सब आपको ध्यान रखना है। अब आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि चंद्रयान टू की जो क्रैश लैंडिंग साइट है उसका नाम क्या है, और साथ ही में जो डे हमने अभी एक सेलिब्रेट करने के लिए बनाया है उस दिन को क्या, वो दिन कौन सा और वो डे कौन सा है, तो ये भी आप मुझे कमेंट करके बताओगे, ठीक है। चंद्रयान थर्ड के बारे में थोड़ा हम जानें तो ये थर्ड मिशन था और इसमें जो ये फोर्टीन ऑफ जुलाई 2023 को ये रिलीज़ हुआ, मिशन लॉन्च हुआ। इसमें जो रॉकेट का यूज़ किया गया वो था L V M three M four और ये कहाँ से लॉन्च किया गया? तो सतीश धवन स्पेस सेंटर जो कि श्रीहरिकोटा में है वहाँ से इसको लॉन्च किया गया। और लैंडर का नाम है विक्रम और रोवर का नाम है प्रज्ञान। फिर है who has been appointed as the next ambassador of India to Myanmar in March 2024, कि मार्च 2024 में म्यांमार में भारत के नेक्स्ट एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इनका सही नाम है Abhay Thakur, that is option number B आपको ध्यान रखना है। तो अभय ठाकुर को अगर आप याद हो तो जो जी ट्वेंटी मीटिंग हुई थी हमारे इंडिया में तो उसमें सो शो शेरपा के, आ, के पद पर भी थे और करंटली ये special duty in the Ministry of External Affair में ये तैनात हैं। म्यांमार की बात करें, कैपिटल इज नेपिडो और यहाँ की जो करेंसी यूज़ होती है वो है म्यांमार कियात। फिर है who has been awarded by the Abel Prize 2024, one of the most important question है ये कि एबल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया, and the right answer is, इनका सही आंसर है Michel Talagrand, that is option number D.
तो देखिए Abel Prize is also called the Nobel Prize of Mathematics. The prize is awarded by Norwegian Academy of Science and Letters and awarded by the French National Centre for Research Scientific Research. ठीक है, टेलेग्रिन को ये क्यों मिला? For his out breaking contribution to probability theory and functional analysis with outstanding application in mathematical physics and statistics. फिर in March 2024 the Francis Scott Bridge in Baltimore collapsed after the collision with the container ship. In which country is this bridge is located? तो अगर हम बात करें इस ब्रिज ये कहाँ पर था, तो ये ब्रिज है आपका यूएसए में, that is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए Francis Scott Bridge in Baltimore collapsed after a collision with the container ship, और इसमें ये कहा गया कि जो छः लोग हैं वो मतलब मिले नहीं हैं, तो ये अज्यूम कर लिया गया कि उनकी डेथ हो चुकी है। और इस इंसिडेंट के बाद में वहाँ पर जो है, वहाँ की जो गवर्नमेंट है उसने यहाँ पर इमरजेंसी भी डिक्लेयर कर दी है। फिर है Luis Montenegro has become the new prime minister of which country, कि लुइस मॉन्टेग्रो को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में यहाँ पर नियुक्त किया गया? तो ये बने हैं कौन? तो इसका सही आंसर है Portugal, that is option number D. तो देखिए after eight year of socialist rule Luis Montenegro leader of the Democratic Alliance become prime minister of Portugal. आप ध्यान रखेंगे। पोर्तुगल की बात करें अगर हम, capital is Lisbon, currency is euro और प्रेसिडेंट तो ये मार्सेलो रेबेलो डी सोसा। फिर who has been the new ambassador of Everyday Industries Limited, तो एवरीडे इंडस्ट्रीज लिमिटेड के ब्रांड एम्बेसडर ये बने हैं Neeraj Chopra, that is option number A. फिर which country has decided to participate in the Miss Universe contest for the first time in March 2024, यानी कि मार्च 2024 में पहली बार किस देश ने मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भाग लेने का फैसला लिया है? तो ये लिया सऊदी अरब ने, that is option number A आपको ध्यान रखना है। तो देखिए 27 year old model Rumy Alqahtani will be the first participant from the country that is Saudi Arabia and she will represent Saudi Arab at a Miss Universe pageant. और ये मिस यूनिवर्स पीजेंट ये होगा कहाँ पर 2024 में? तो ये होगा आपका मैक्सिको में। Next question is who has become the only Indian to join London Tate Modern Museum in March 2024, यानी कि मार्च 2024 में लंदन के टेट मॉडर्न म्यूजियम में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय कौन बनी है? तो ये बनी है Sonam Kapoor, that is option number C आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। फिर where is the first nuclear energy summit being organised in March 2024, कि मार्च 2024 में पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन ये कहाँ पर होगा, हुआ है? तो ये हुआ है आपका ब्रसेल्स बेल्जियम में, that is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
तो देखिए, the purpose of this summit is to allow participating government to present strategies and plans for using nuclear energy to reach net zero emissions and promote sustainable development. तो देखिए, इंडिया में, भारत में, वर्ल्ड में, हर जगह में climate change is a biggest issue. Like बहुत बड़ी प्रॉब्लम है क्लाइमेट चेंज को लेके, काफ़ी सारे इम्पैक्ट जो हमारे इन्वायरमेंट में पड़ते हैं, डे टू डे लाइफ में पड़ते हैं। तो उसी चीज़ को लेके कार्बन एमिशन को कम करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को कैसे अचीव करना है, उन सभी चीज़ को लेकर यहाँ पर एक बैठक होगी, मीटिंग हुई है। तो ये कहाँ पर हुई है? बेल्जियम में हुई है और मोर स्पेसिफिक अगर हम बात करें तो ये ब्रसेल्स में हुई है। फिर है which country, which clock will India use to ensure uniform time across the country, यानी कि भारत पूरे देश में एक समान समय को सुनिश्चित करने के लिए कौन सी घड़ी का उपयोग करेगा? तो ये करेगा atomic clock, that is option number A. Objective क्या रहेगा? To ensure that all devices like smartphone, digital watches, laptop, ये सब जो है वो I S T यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पर बेस हो। करंटली मोस्ट सॉफ्टवेयर जो रहते हैं वो ऑपरेट करते हैं सच एज विंडो, एंड्रॉयड, ये यूएस बेस्ड प्रोटोकॉल पर वर्क करते हैं। सिर्फ चार ऐसे देश हैं लाइक यूएसए हो गया, यूके हो गया, जापान हो गया, साउथ कोरिया, जिनके पास खुद के एटॉमिक क्लॉक हैं। अब भारत भी जो है वो खुद के एटॉमिक क्लॉक बना रहा है, जिसके बाद वो इंश्योर कर पाएगा कि जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं they are truly based on the I S T, that is Indian standard time. Next is in which country will the ninth women cricket T twenty Asia Cup will be organised in July, July 2024, यानी कि जुलाई 2024 में जो एशिया कप होने वाला है, महिला एशिया कप, ये कहाँ पर होगा? तो इसका सही आंसर है आपका Sri Lanka, that is option number C आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एडिशन इसका होगा ये नाइन्थ, कब से कब तक होगा? 19 से लेके ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई के बीच में ये होने वाला है। और टोटल नंबर ऑफ टीम जो उसमें पार्टिसिपेट करेंगी वो होंगे आपकी 8 टीम। सबसे सक्सेसफुल टीम अगर हम बात करें इस टूर्नामेंट की तो ये रहती है भारत। और लास्ट एडिशन जब हुआ था 2022 में, तब भी जो विनर थी वो थी इंडिया। फिर according to the report of Brand Finance 2024 which has become the world strongest insurance brand, यानी कि ब्रांड फाइनेंस रिपोर्ट 2024 की रिपोर्ट आई है, उसके हिसाब से दुनिया का सबसे मजबूत बीमा ब्रांड ये कौन सा बना है? तो ये बना है आपका life insurance corporation of India, that is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए लाई, L I C retains its position as world strongest insurance brand with a stable value of rupees 816 billion. अगर हम बात करें एल आई सी इंडिया की तो इसके फाउंडर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, प्रेसिडेंट है सिद्धार्थ मोहंती, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में और स्टैब्लिशमेंट ईयर है इसका 1956। Next question is who has become the new director general of police research and development bureau, यानी कि पुलिस अनुसंधान व विकास ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो अगर हम बात करें पी आर डी बी के जो नए महानिदेशक बने हैं तो इनका नाम है Rajiv Sharma, that is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। राजीव कुमार किसको रिप्लेस करेंगे? तो ये बालाजी श्रीवास्तव को रिप्लेस करेंगे। अगर हम बात करें, अ, bureau of police research and development के स्टैब्लिशमेंट ईयर इज 1970 और हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में।
फिर who has acquired Lanco Amarkantak Power Limited approved by Competition Commission of India, यानी कि किसने जो है प्रतिस्पर्धा आयोग के द्वारा अनुमोदित लैंको अमरकंटक पावर लिमिटेड का अधिग्रहण किया है? तो ये किया है अडानी पावर लिमिटेड ने, that is option number B आपका यहाँ पे सही होगा। तो देखिए Competition Commission of India has approved 100% acquisition of Lanco Amarkantak Power Limited by Adani, और ये जो एक basically thermal power generation plant है। अगर हम बात करें सीसीआई की, तो जो इसका प्रेसिडेंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी जो प्रेसिडेंट है वो है Ravneet Kaur, that is option, option नहीं मतलब रवनीत कौर का नाम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। हेडक्वार्टर की बात करें अगर हम सीसीआई की, तो ये है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर, इसका हेडक्वार्टर है आपका नई न्यू दिल्ली में, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान रखनी है, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर है who has won the title of third boxing sub junior national championship March 2024, तो ये किया है हरियाणा ने, that is option number C आप ध्यान रखेंगे। हरियाणा ने ओवरऑल गर्ल्स एंड बॉयज़ की दोनों की कैटेगरी में 19 मेडल्स को यहाँ पर जीता है। गर्ल्स ने जीते हैं 10 मेडल और बॉयज़ ने जीते हैं यहाँ पर 9 मेडल। अगला है which IIT has transferred swine fever vaccine technology to Biotech Private Limited in March 2024, कि मार्च 2024 में किस आईआईटी ने बायोमेट प्राइवेट लिमिटेड को स्वाइन फीवर वैक्सीन तकनीक का ट्रांसफ़र किया है? तो ये किया किसने? IIT Guwahati, that is option number D आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। तो देखिए Indian Institute of Technology Guwahati has transferred the first of its kind vaccine technology to Biomed Private Limited. The revolutionary technology involve recombinant vector vaccine specially designed to combat the classic swine fever virus in pigs and wild bear. Next is in which state was a ninety, uh, 900 uh, year old Kannada inscription of Kalyan Chalukya dynasty found in March 2024? तो ये हुआ है Telangana, that is option number A. यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि कहाँ पर मिला है, तो सिंपली आपको ध्यान रखना है ये मिला है तेलंगाना में। Next question is which team has made the biggest team score in IPL history in March 2024, यानी कि आईपीएल हिस्ट्री का अभी तक का सबसे बड़ा स्कोर ये किस टीम ने बनाया? तो ये बनाया सनराइजर हैदराबाद ने, that is option number B. कितने रन बनाए? तो 277 रन इन्होंने बताया, बनाए हैं for the 3 wicket against Mumbai Indian, which is the highest score in history of IPL. इसके अलावा सनराइजर हैदराबाद ने जो रिकॉर्ड तोड़ा, ये तोड़ा है किसका? ये तोड़ा है इन्होंने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का, जिसने साल 2013 में पुणे वॉरियर्स के खिलाफ में दो सौ तिरसठ रन बनाए थे 5 विकेट को खोकर। फिर है where is the first army commanders conference 2024 organised by the Indian Army in March 2024? तो देखिए अगर हम बात करें फर्स्ट आर्मी कमांडर कॉन्फ्रेंस 2024 में ये कहाँ पर होगी? तो ये फिजिकल मोड में होगी आपकी न्यू दिल्ली में, that is option number A. और इस बार जो ये सम्मेलन होगा, ये कॉन्फ्रेंस होगी, ये हाइब्रिड मोड में होगी। हाइब्रिड का मतलब होता है कि ये ऑनलाइन भी होगी और ऑफलाइन भी होगी। तो ये कुछ दिन तो चलेगी ऑफलाइन और कुछ दिन होगी ये ऑनलाइन। तो ऑन, ऑनलाइन तो ये वर्चुअल हो जाएगी आपकी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, तो जो ऑफलाइन होगी ये होगी आपकी कहाँ पर? न्यू दिल्ली में फर्स्ट ऑफ अप्रैल को।
फिर who has become the first Indian player to play 150 international matches in football. तो अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में 150 मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी, तो ये बने हैं Sunil Chhetri, that is option number A. फिर which country has launch Q, Queqiao two relay satellite to support lunar mission, तो ये किया है चाइना ने, that is option number B. The China's National Space Administration will launch the Q Q two satellite, uh, into elliptical frozen orbit around the moon in March. And इसका जो मेन पर्पस रहने वाला है वो रे-, ये रहने वाला है कि जो ऑपरेशन है चांग 6, चांग 7, चांग 8, इन सभी को स-, यहाँ पर सपोर्ट करना, इनका स्टडी करना। फिर who has become the first person in the world to reach Nemo, the most remote point on the earth. तो नीमो पॉइंट पर पहुँचने वाले दुनिया के सबसे पहले व्यक्ति ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं Chris Brown, that is option number B. आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। आप इमेज देख सकते हैं, ये है क्रिस ब्राउन जो कि वर्ल्ड, अ, में पहले व्यक्ति हैं जो नीमो पॉइंट पर पहुँचे हैं। अगर हम बात करें नीमो पॉइंट की तो ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये न्यूजीलैंड के पैसिफिक ओशंस में आपको देखने, मतलब न्यूजीलैंड पार्ट की तरफ जो पैसिफिक ओशन है वहाँ पर आपको ये देखने के लिए मिलेगा। जस्ट एक इमेजिनरी पॉइंट है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट इज, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए इन्फॉर्मेशन है कि आपके Ravi Sir की पीडीएफ है, आ, किस चीज़ की है ये, एक है Polity की और एक है आपकी Current Affairs का कंपाइलेशन। आप इनको परचेज कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। Current Affairs का आपको इंग्लिश वर्जन भी अवेलेबल होगा, ये भी आपको वेबसाइट पर मिलेगा। आप सिंपली क्या करिएगा, आप या तो हमारी वेबसाइट पर विजिट कीजिए जो कि W W W dot Ravi study Ravi books P D F dot com. Otherwise आपको सभी लिंक्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, आप वहाँ पर भी जाकर इन सभी को चेक कर सकते हैं। अब वापस से आते हैं टॉपिक की तरफ और फिर अगला क्वेश्चन है Garud Aerospace has launch border patrol surveillance drone in March 2024, what is its name? तो इसका नाम है Trishul, that is option number D. तो देखिए इसका यूज़ क्या रहने वाला है, तो border patrol surveillance, uh, drone Trishul has, uh, can be use to monitor the movement of people, uh, monitor natural disaster and excess traffic. मतलब जो, uh, डिजास्टर रहेंगे, पीपल का जो मूवमेंट रहेगा अक्रॉस द बॉर्डर, उन सभी को मॉनिटर करेगा कौन? ये करेगा ड्रोन जिसका नाम है त्रिशूल। अगला है which court has declared the Madrasa Education Act of 2004 unconstitutional in March 2024, यानी कि मार्च 2024 में किस न्यायालय ने मदरसा शिक्षा अधिनियम 2024 को असंवैधानिक घोषित किया है? तो ये क्या इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, that is option number B आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो देखिए Allahabad High Court ruled that the act violate the principle of secularism as well as several article of constitution including article 14, 21 and 21 A. Additionally, the court found that the act also violated the section 22 of the University Grant Commission, uh, Act of 1956. तो इसी के तहत में इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, ये आपको ध्यान रखना है। फिर which organisation has launch Saksham app for transportation facilities for disabled person and elderly in voting, यानी कि जो बड़े बुजुर्ग लोग हैं उन सभी के, अ, सुविधाओं के लिए सक्षम ऐप को किसने लॉन्च किया? तो सक्षम ऐप को लॉन्च किया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, that is option number C आप ध्यान रखेंगे।
तो देखिए, Election Commission of India has announced that voters above the age of 85 year and person with disability with 40% benchmark disability can vote from home. अगर हम बात करें प्रेजेंट चीफ इलेक्शन कमिश्नर तो वो है राजीव कुमार, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अदर दो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त हुए हैं, अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम है ज्ञानेश कुमार एंड सुखबीर सिंह संधू। फिर है in which country the one forty eight inter parliamentary union meeting has been organised in March 2024, यानी कि मार्च 2024 में जो one forty eight inter parliamentary union meeting है ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज्ड हुई है? तो ये हुई है Geneva Switzerland, that is option number B. Event ये हुआ 23 टू 27 ऑफ मार्च के बीच में और इंडिया को रिप्रेजेंट किया है हरिवंश नारायण सिंह जो कि डिप्यूटी चेयरमैन है राज्यसभा के। Next is in which country Prime Minister Narendra Modi inaugurated a state of art medical facility which is Gyaltrul Jetsun Pema Wangchuck Maternal and Child Hospital in March 2024। तो ये देखिए, अ, एक अस्पताल है जो कि खुला है थिम्पू भूटान में, तो ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो देखिए, अ, इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो, अ, अस्पताल है ये, अ, प्रधानमंत्री जी और उनके जो, अ, भूटान के प्राइम मिनिस्टर हैं सेरिंग टॉपगे ने खोला है और मतलब उद्घाटन किया है और इसमें 150 बेड्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे और भारत के असिस्टेंसेस को बनाया गया है। फिर the first foreign office consultation have been organised between India and which country. तो देखिए अगर हम बात करें मार्च 2024 में भारत और किस देश के बीच में ये पहला विदेश कार्यालय परामर्श का आयोजन किया, तो ये हुआ है मॉरिशानिया में। तो ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए first foreign office consultation between India and Mauritania were held in Nouakchott. During the consultation both delegation had constructive discussion on a wide range of bilateral, regional and global issue of mutual interest. फिर which country will host the India Mobile Conference and the World Telecommunication Standardization Assembly in the year of 2024? तो इंडिया नाम आया तो आप ध्यान रखेंगे इंडिया ही होस्ट करेगा। ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पर याद रखेंगे। इवेंट ये होगा 15 से लेकर नाइनटीन ऑफ अक्टूबर 2024 में। एडिशन इसका होगा 8 और इसका ऑब्जेक्टिव है, uh, to promote global cooperation and advanced telecommunication facility. अगला क्वेश्चन है which has become the second private company in India to make indigenous rocket, यानी कि सेकंड प्राइवेट कंपनी कौन सी बनी है जिसने भारत में, अ, निजी कंपनी कौन सी बनी जिसने भारत में, अ, जो है रॉकेट बनाए हैं, तो ये बनी है आपकी कौन सी, इसका नाम है Agnikul Cosmos, that is option number B. तो देखिए Agnikul Cosmos Private Limited become the second Indian private company to launch its private rocket. The rocket of its, the name of its rocket is क्या है, अग्निबान। और इससे पहले जो पहली कंपनी थी प्राइवेट उसका नाम है Skyroot Aerospace. Next is Who has become the new CMD of New India Insurance Company? तो न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी की जो सीएमडी बनी है इनका नाम है, इनका नाम इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इसका सही आंसर है option number D, that is Girija Subramaniam. तो देखिए न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी की अगर हम बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, स्टैब्लिशमेंट ईयर इज 1990 और इसके जो फाउंडर हैं वो है, अ, दोराबजी टाटा। फिर है doctors of which country have successfully transplanted a pig kidney into a human for the first time, यानी कि किस देश के डॉक्टर्स ने पहली बार जो है इंसान में एक सुअर की किडनी को ट्रांसप्लांट किया है? तो इसका सही आंसर है America, that is option number B. तो देखिए doctor of the Massachusetts General Hospital in US have successfully perform the first transplant of genetically modified pig kidney into a living human. तो ये आप ध्यान रखेंगे, इससे पहले जो है, अ, हार्ट का ट्रांसप्लांट भी हो चुका है, कुछ दिनों तक वो पर्सन सर्वाइव किया लेकिन उसके बाद में उसकी यहाँ पर डेथ हो गई थी। फिर है with which country has Australia sign an agreement for the construction of S S N AUKUS sub, uh, submarine in March 2024, यानी कि ऑस्ट्रेलिया ने किस देश के साथ में एस एस एन ऑकुस पनडुब्बी के लिए यहाँ पर हस्ताक्षर या फिर आपके समझौता किया है? तो ये क्या अमेरिका, जो बाइडन है ये, और ये है आपके ऋषि सुनक ब्रिटेन के साथ में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए the US, UK and Australia have sign a new agreement to build Australia's S S N AUKUS submarine. This submarine will be capable of intelligence, surveillance, underwater warfare and strike mission. फिर है who has adopted the first global artificial intelligence resolution in March 2024, यानी कि मार्च 2024 में, अ, किसने पहला वैश्विक कृत्रिम बुद्धिमत्ता संकल्प ये अपनाया है? तो ये अपनाया किसने? United Nation General Assembly, that is option number A, आप ध्यान रखेंगे। तो देखिए the UN General Assembly has unanimously adopted the first global resolution on AI to protect human right protection, personal data and monitor AI for risk. अगर हम बात करें यूएन जनरल असेंबली की तो हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है। स्टैब्लिशमेंट ईयर की बात करें तो 1945 में स्टैब्लिश्ड हुआ था और भारत की जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनका नाम है रुचिरा कंबोज। अगला क्वेश्चन है आपका, Under whose leadership the Supreme Court appointed an expert committee to deal with the serious threat of the Great Indian Bustard, यानी कि जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं उसके गंभीर खतने, खतरे से निपटने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने किसके नेतृत्व में कमेटी का गठन किया? तो ये है D Y Chandrachud, that is option number D, आप ध्यान रखेंगे। तो देखिए Supreme Court has taken a decisive step by constituting an expert committee to address the importance issue of conservation of the endangered great Indian bustard. अगर हम बात करें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की तो राजस्थान का स्टेट बर्ड है और आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो ये क्रिटिकली अनडेंजर्ड है।
फिर है who has been appointed as the new president of Federation of Indian Export Organisation, यानी कि Indian export Federation of Indian Export Organisation के न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो इनका नाम आपको ध्यान रखना है, तो इनका नाम है Ashwani Kumar, that is option number B. अगर हम बात करें एफ आई ई ओ की तो इसके director general and C E O तो ये अजय सहाय। फॉर्मेशन इसका हुआ था 1965 में और हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। फिर है when is World Meteorological Day 2024 is celebrated? तो अगर हम बात करें विश्व मौसम विज्ञान दिवस की तो ये मनाया twenty third of March, that is option number A. इसकी थीम बस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है जो कि है at the front line of climate action. आपको ध्यान रखना है कि it's a global event celebrated to commemorate the establishment of World Meteorological Organization. On this occasion attendance is, uh, is present, attention is paid to the earth environment and the behaviour of the people associated with it. फिर है when is Martyr Day celebrated in 2024, यानी कि शहीद दिवस कब मना है? तो ये मनाते हैं हम 23 मार्च को, that is option number A आप ध्यान रखेंगे क्योंकि twenty third of March 1931 में ब्रिटिश ने हैंग किया था किसको? India's youngest, uh, freedom fighter Bhagat Singh, Shivram Rajguru और सुखदेव थापर को। And this day, uh, is celebrated to pay tribute to the immortal martyrs who sacrificed their life smilingly in the fight for freedom. फिर in which state in March 2024 the Archaeological Survey of India has started excavation to uncover the oldest temple in India? तो ये क्या है पन्ना मध्य प्रदेश में, that is option number A आप ध्यान रखेंगे। तो देखिए जो हमारा, अ, मध्य प्रदेश राज्य है उसका जो पन्ना, अ, डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर ही एक नचना गांव है, उसी में इसका एग्जीबिशन शुरू किया है। इसका बेसिकली नाम रखा गया है नचना मंदिर या फिर नचना टेम्पल। और ये बता रहे हैं कि जो उसका टाइम पीरियड हो सकता है वो गुप्ता से स-, मैच कर सकता है, मतलब उसके कंटेम्प्रेरी है, अराउंड फिफ्थ टू सिक्स सेंचुरी की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। फिर when is World Tuberculosis Day 2024 is celebrated? अगर हम बात करें वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे की तो ये हम मनाते हैं twenty fourth of March, that is option number B आप ध्यान रखेंगे। इसकी थीम अगेन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है जो कि है yes we can end TB, ये इसकी थीम है। और ये बेसिकली एक इन्फेक्शियस डिसीज है जो, अ, मेनली जो है हमारे लंग्स को इफेक्ट करता है। फिर है by what name the IRDA approve the establishment of an insurance market place platform, यानी कि इरडा ने किस नाम से इंश्योरेंस मार्केट प्लेस प्लेटफॉर्म की स्थापना को मंजूरी दी है? तो ये दी है बीमा सुगम को, that is option number B आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगर हम बात करें इरडा की तो इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में। Establishment year is 1999 and the president है इसके देवाशीष पांडा।
फिर which country has been elected by the International Telecommunication Union as the co chairman of its Digital Innovation Board? तो ये अभी अपॉइंट इलेक्ट किया है किसको? इंडिया को, that is option number A. और भारत की तरफ से रिप्रेजेंट करेंगे कौन? डॉक्टर नीरज मित्तल। इसका एम क्या है? तो इसका एम है to enhance the cooperation and explore the innovative initiative in the telecommunication and ICT sector. फिर है Ira is the first artificial intelligence based film of which country? कि इरा किस देश की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित फिल्म है? तो ये किसकी है? तो इसका सही आंसर आपका होगा India, that is option number C. तो आपको ध्यान रखना है इसमें जो फीचर कर रहे हैं वो हैं रोहित बोस रॉय, राजेश शर्मा, करिश्मा कोटक और रक्षित भंडारी। और ये रिलीज होगी फोर्थ ऑफ अप्रैल 2024 में। फिर है in which state will the country's largest air military exercise जिसका नाम है गगन शक्ति 2024 will be organised by Indian Air Force की मतलब जो ये एक्सरसाइज है गगन शक्ति 2024 ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज होती है? इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। कहाँ पर होगी ये? तो ये होगी राजस्थान के पोखरन में, that is option number B. तो देखिए this exercise will be organised in the field firing range located at Pokhran from first of April. इसमें जो है टेन थाउजेंड एयरमैन जो है पार्टिसिपेट करेंगे और ये जो एक्सरसाइज है वो हर पाँच साल के बाद यहाँ पर होती है और इस बार ये हो रही है तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। Next question is when is World Theatre Day 2024 is celebrated? अगर हम बात करें वर्ल्ड थिएटर डे की तो ये हम मनाते हैं twenty seventh of March, that is option number C आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो देखिए World Theatre Day was started in the year of 1962 by the International Theatre Institute and World Theatre Day aims to educate people about the importance of theatre and its incredible way of teaching audience about the social issues. फिर है ISRO has launch an entry level online training program in space science and technology for UG and PG students of science and technology. What is the name of the program? तो इस प्रोग्राम का नाम है आपका स्टार्ट 2024, that is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। बेसिकली स्टार्ट के यहाँ पे फुल फॉर्म है जिसका नाम है space science and technology awareness training. ये एक ई क्लास प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन ये क्लासेस यहाँ पर होंगी और इसमें यूजी और पीजी स्टूडेंट्स यहाँ पर एनरोल करा सकते हैं और इस प्रोग्राम का लाभ ये उठा सकते हैं। इस प्रोग्राम के through ISRO aims to make efforts to enable Indian students to become professional in space science and technology. Next is in March 2024, the president of Ramakrishna Mission passed away at the age of 95. What was his name? तो देखिए रामकृष्ण मिशन की अगर हम बात करें उसके प्रेसिडेंट थे जिनका डेथ हो गई है 95 ईयर की एज में, इनका नाम था Swami Smaranananda Maharaj, that is option number D आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगर हम बात करें कि ये कौन से नंबर के प्रेसिडेंट थे तो ये सिक्सटीन्थ नंबर के प्रेसिडेंट थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। रामकृष्ण मठ या फिर रामकृष्ण मिशन की बात करें तो एक Hindu religious spiritual and charitable organisation है जिसका हेडक्वार्टर है वेस्ट बंगाल में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसके स्टैब्लिशमेंट ईयर है 1897, जो कि स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा इसकी स्थापना यहाँ पर की गई थी। फिर इन विच यूटी और state the Border Road Organisation completed the construction of strategic Nimbu Padam Darcha road in March 2024। तो मार्च 2024 में ये जो रोड है बीआरओ ने बनाई है, तो ये बनाई है कहाँ पर? तो ये बनी है लद्दाख में, that is option number B आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। 298 किलोमीटर की ये पूरी रोड है जिसका काफ़ी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस यहाँ पर भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर according to the Hurun India report release की है thirteen Hurun global rich list. इस रिपोर्ट के अनुसार which city has topped as Asian billionaire capital. तो एशिया की सबसे अरबपति राजधानी कौन सी बनी है? तो ये बनी है Mumbai, that is option number A. कौन रिलीज करता है इस रिपोर्ट को? ह्यूरॉन ग्लोबल। स्टैब्लिशमेंट हुई थी इसके 1999 में, हेडक्वार्टर इसका शंघाई चीन में है और इसका जो ये एडिशन था ये था थर्टींथ एडिशन। टॉप थ्री अगर हम सिटीज़ की बात करें तो ये है आपकी मुंबई, देन आता है बीजिंग एंड देन आपका आता है शंघाई। फिर है which state has topped in fourteenth senior women national championship 2024, कि कौन सा राज्य फोर्टीनथवीं सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2024 में ये टॉप पर है? तो ये है आपका Haryana, that is option number B आप यहाँ पर याद रखेंगे। ये इवेंट कहाँ पर हुआ था? तो देखिए ये इवेंट हुआ था आपका मेजर ध्यानचंद हॉकी स्टेडियम जो कि महाराष्ट्र में है। विनर इसमें था हरियाणा और इसमें जो रनर अप था वो था आपका महाराष्ट्र। फिर which app has been launch by the election commission to monitor the election process, कि इलेक्शन प्रोसेस को मॉनिटर करने के लिए किसने एक ऐप, मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कौन सा ऐप लॉन्च किया? तो इसका नाम है C vigil app, that is option number D. इसका पर्पस क्या है? तो देखिए जो मोड ऑफ कंडक्ट फिलहाल लगा हुआ है इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट, इसमें अगर कोई भी इसको वायलेट करता है तो उसके खिलाफ यहाँ पर एक्शन लिया जाएगा। आप नॉर्मली इस ऐप के थ्रू वहाँ पर फोटो एंड वीडियोस को अपलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो राजीव कुमार है हमारे इलेक्शन कमिश्नर, उन्होंने ये भी एश्योर किया कि हंड्रेड विद इन हंड्रेड मिनट में इसका जो है यहाँ पर समाधान या फिर आप कहें एक्शन यहाँ पर लिया जाएगा। फिर in which state Dol Jatra Mahotsav has been organised या फिर सेलिब्रेटेड। तो डोल जात्रा महोत्सव की बात करें तो ये कहाँ पर सेलिब्रेट होता है? तो ये होता है West Bengal, that is option number D. तो देखिए वेस्ट बंगाल सेलिब्रेट डोल उत्सव और Dol Jatra, the festival of colour marking the beginning of spring season. और ये डेडिकेट है किसको? लॉर्ड कृष्णा और राधा को ये फेस्टिवल डेडिकेट है। फिर which pollution control ship of Indian coast guard is visiting Manila Bay Philippines in March 2024। तो इसका नाम है समुद्र पहरेदार, जो कि एक प्रदूषण नियंत्रक जहाज है जो कि मनीला खाड़ी पर यहाँ पर अभी रवाना हुआ है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? तो objective of this initiative are to demonstrate ICG marine pollution response capabilities and strengthening the bilateral cooperation with the Philippines coast guard.
फिर है who has become the new MD and CEO of Bank of Maharashtra. तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र के नए एमडी और सीईओ ये बने हैं Nidhu Saxena, that is option number C आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र की बात करें, स्टैब्लिशमेंट ईयर इज 1935 और हेडक्वार्टर इसका पुणे महाराष्ट्र में। फिर है for which year the rural, uh, the Union Rural Development Ministry has notified the annual wages rate revision for unskilled worker under MNREGA in March 2024। तो 2024 में मनरेगा की जो वेजेस हैं उनको बढ़ाने की बात हुई है, तो ये कौन से ईयर के लिए, 2024-25 के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। मनरेगा की बात करें तो Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act है और फर्स्ट ऑफ अप्रैल से ये वेजेस यहाँ पर एप्लीकेबल होंगे और इसमें जो है 28 रुपीज़ यहाँ पर पर डे यहाँ पर इंक्रीज़ किया जाएगा और अब मिलेंगे 289 रुपीज़। हालांकि हर एक स्टेट में एक अलग-अलग वेरिएशन यहाँ पर चलता है, सबसे ज़्यादा जो पे करता है वो करता है हरियाणा। फिर है who is the author of the book from a car shed to a corner room and beyond. तो इसके जो लेखक है वो है S Raman, that is option number D. तो देखिए कि ऑटोबायोग्राफी है एस रमन की, जो कि retired chairman and managing director है केनरा बैंक के और एक वर्ल्ड टाइम मेंबर है यहाँ पर किसके, बोर्ड ऑफ सेबी के। फिर है who has become the only Indian actress to be inducted as a member of prestigious art museum Tate Museum London में है ये। इसमें कौन इंडक्ट हुई है, तो ये हुई है Sonam Kapoor, that is option number A आप यहाँ पर याद रखेंगे। फिर है when will Sonam Wangchuk launch the border march to get statehood for Ladakh, यानी कि लद्दाख को राज्य का दर्जा दिलाने के लिए सोनम वांगचुक ने बॉर्डर मार्च ये कब शुरू करेंगे, तो ये करेंगे seventh of April 2024, that is option number B. Sonam Wangchuk की बात करें तो उन्होंने अभी 21 डे का जो हंगर स्ट्राइक था वो भी अभी समाप्त कर दिया ऑन ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च को। इनका एक डिमांड है कि जो लद्दाख है उसको इन्हें स्टेटहुड दिलाना, साथ ही में इसको सिक्स्थ शेड्यूल में, आ, इंक्लूड करवाना है, क्योंकि सिक्स्थ शेड्यूल में अभी तक सिर्फ 4 स्टेट हैं जो कि आपका A M T M that is Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. अब कोई भी स्टेट अगर सिक्स शेड्यूल में आता है तो उसमें क्या होता है कि उसको एक एक्स्ट्रा पावर मिल जाती है वहाँ के लोगों को, मतलब एक ट्राइबल एरियाज होते हैं उनको एक एक्स्ट्रा पावर मिल जाती है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि फिफ्थ अगस्त 2019 को जो हमारी पार्लियामेंट है उसने लद्दाख को एक यूटी का दर्जा यहाँ पर दिया था। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन थी आपको याद रखनी थी। और यहाँ पर हमारी समाप्त होती है आज की क्लास, जिसमें हमने लास्ट 1 वीक का पूरा Current Affairs आपका रिवाइज करवाया है। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप देख लीजिए चैनल को। हर हफ्ते मैं आपके लिए लेके आती हूँ यहाँ पर वीकली रिवीजन, जिसके थ्रू आपका पूरा एक हफ्ते के सभी क्वेश्चन यहाँ पर कवर हो जाते हैं। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट, अ, वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। अब मैं आपसे पूछूँ टेस्ट के क्वेश्चन जिसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। पहला क्वेश्चन है where the world first Om shape temple has been inaugurated in March 2024, इसका आंसर आप बताओगे। और सेकंड है who has been appointed as co chairman of International Hockey Federation athlete panel in March 2024, इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट करके बताओगे। तो आज के लिए इतना ही है। इसके अलावा पीडीएफ मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, आप इसको परचेज कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day and wish you all the very best for your exams.